Hello everyone, welcome to Exam Orbit classes. आज की क्लास में डिस्कस करेंगे 1 मई से लेकर 8 मई तक का मोस्ट इम्पोर्टेंट करंट अफेयर। तो बने रहिए क्लास के लास्ट तक, क्लास को एक बार शेयर जरूर कर दीजिए। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। एशियाई ओलंपिक परिषद ने 10 से 25 सितंबर तक होने वाले 19वें एशियाई खेलों को स्थगित कर दिया है। यह खेल चीन के किस शहर में होने वाले थे? हांगझाऊ में, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चीन के हांगझाऊ में 10 से 25 सितंबर तक होने वाले 19वें एशियाई खेल को एशियाई ओलंपिक परिषद ने कोविड नाइन्टीन के बढ़ते मामलों के कारण स्थगित कर दिया है। अब डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड चाइना के बारे में। चीन लेटेस्ट करंट अफेयर डिस्कस करेंगे। किस देश के चंद्र जांच मिशन ने चंद्रमा पर पानी के साक्ष्य खोजे हैं? चाइना। किस देश के रोवर ने चंद्रमा के दूसरी तरफ दो कांच के गोलों की खोज की थी? चीन। किस देश ने पृथ्वी अवलोकन उपग्रह गायोफेन 502 लॉन्च किया है? तो इसे लॉन्च किया गया था चीन के द्वारा। किस देश ने प्रोटोटाइप मिनिएचर हेलीकॉप्टर विकसित किया है? चाइना ने। सिंजियान 21 सैटेलाइट किस देश ने लॉन्च की है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे चीन के द्वारा इस सैटेलाइट को लॉन्च किया गया है। किस देश के लॉन्ग मार्च 8 रॉकेट ने 22 उपग्रहों को एक साथ लॉन्च किया है? चाइना। मैप में आप लोग चीन की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है चाइना। चीन की राजधानी बीजिंग है। चीन की मुद्रा रेनमिनबी है और वर्तमान राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। फ्रेंड्स अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। बारहवीं हॉकी इंडिया नेशनल सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में हॉकी टीम की कप्तानी कौन करेंगी? नवदीप कौर, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं, ये है नवप्रीत कौर। आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। भोपाल यानी कि मध्य प्रदेश में 6 मई से शुरू हुई बारहवीं हॉकी इंडिया नेशनल सीनियर महिला हॉकी चैंपियनशिप में भाग लेने वाली पंजाब हॉकी टीम की कप्तानी नवप्रीत कौर करेंगी। बारहवीं hockey India national hockey championship का आयोजन 6 से 17 मई तक भोपाल यानी कि मध्य प्रदेश में किया जाएगा। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे।
निम्नलिखित में से कौन व्हाइट हाउस की पहली अश्वेत प्रेस सचिव बनेंगी? तो इसका राइट आंसर है option D Karine Jean Pierre, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इनके बारे में। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने कैरीन जीन पियरे को व्हाइट हाउस की अगली प्रेस सचिव के रूप में नामित किया है। साथ ही फ्रेंड्स आपको बता दें कि यह पहली अश्वेत प्रेस सचिव होंगी। केटांजी ब्राउन जैक्सन किस देश की सुप्रीम कोर्ट की पहली अश्वेत महिला न्यायाधीश बनी है? अमेरिका की, जैसा कि फ्रेंड्स हम लोगों ने क्लास में डिस्कस भी किया था। अब डिस्कस कर लेते हैं अमेरिका से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। मैप में आप सभी अमेरिका की लोकेशन देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये है अमेरिका। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी है यहाँ पर। अमेरिका की मुद्रा है अमेरिकी डॉलर। छियालीसवें राष्ट्रपति हैं जो बाइडन, उपराष्ट्रपति हैं कमला हैरिस। अमेरिका की स्पेस एजेंसी का नाम है फ्रेंड्स नासा। नासा का मुख्यालय कहाँ पर है? तो याद रखिएगा वॉशिंगटन डीसी में है। अमेरिका की राजधानी वॉशिंगटन डीसी किस नदी के किनारे स्थित है? पोटोमैक नदी के किनारे। अमेरिका की संसद को कांग्रेस कहा जाता है। यूएसए की सबसे लंबी नदी है फ्रेंड्स मिसौरी नदी। अमेरिका का सबसे लंबा पर्वत है रॉकी माउंटेन। अमेरिका में घास के मैदानों को कहा जाता है पियरी। पहला लिखित संविधान किस देश का है? अमेरिका का। अमेरिका के संविधान से फ्रेंड्स भारत के संविधान में क्या-क्या लिया गया है? प्रस्तावना का विचार, लेकिन पॉइंट याद रखना है कि प्रस्तावना की भाषा ऑस्ट्रेलिया के संविधान से ली गई है, जबकि विचार लिए गए हैं अमेरिका के संविधान से। मौलिक अधिकार, न्यायिक पुनर्अवलोकन, संविधान की सर्वोच्चता, निर्वाचित राष्ट्रपति, न्यायपालिका की स्वतंत्रता, सर्वोच्च न्यायालय का प्रावधान, ये सभी कहाँ से लिए गए हैं? अमेरिका के संविधान से। मोना लाओ ज्वालामुखी कहाँ पर है? हवाई द्वीप, जो कि अमेरिका का एक प्रांत है। अमेरिका में कुल कितने प्रांत हैं? कुल इक्यावन प्रांत हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, मानव तस्करी रोकने के लिए किनके बीच हाल ही में एमओयू पर हस्ताक्षर हुए हैं? तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, आरपीएफ और बीबीए के बीच। अब डिस्कस कर लेते हैं कि ये बीबीए क्या है। रेलवे सुरक्षा बल यानी कि आरपीएफ और नोबेल शांति पुरस्कार से सम्मानित कैलाश सत्यार्थी की संस्था बचपन बचाओ आंदोलन, जिसे शॉर्ट में कहा जाता है बीबीए, के बीच मानव तस्करी रोकने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए हैं। अब आप लोगों को कमेंट्स बॉक्स में बताना है कि कैलाश सत्यार्थी को नोबेल शांति पुरस्कार से कब सम्मानित किया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे अब। किस सुरंग को वेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट का पुरस्कार मिला है? तो ये दिया गया है अटल सुरंग को। आइए जान लेते हैं अटल सुरंग के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। हिमाचल प्रदेश के कुल्लू के मनाली और लाहौल स्पीति को जोड़ने वाली सुरंग का क्या नाम है? अटल सुरंग। अटल सुरंग किस हिमालय श्रेणी में स्थित है? पीर पंजाल श्रेणी में। अटल सुरंग किस राज्य में स्थित है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे हिमाचल प्रदेश में। अटल सुरंग किन दो स्थानों को आपस में जोड़ती है? लेह को मनाली से जोड़ती है। अटल सुरंग का उद्घाटन कब और किसने किया था? 3 अक्टूबर 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा अटल सुरंग का उद्घाटन किया गया था। अगला क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। देश के विभिन्न उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों के उनतालीसवें सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? नई दिल्ली में, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। भारत के मुख्य न्यायाधीश जो कि वर्तमान में कौन है friends? N V Ramana. Supreme court New Delhi के परिसर में देश के विभिन्न उच्च न्यायालयों के मुख्य न्यायाधीशों के उनतालीसवें सम्मेलन की अध्यक्षता की है। पहला मुख्य न्यायाधीश सम्मेलन फ्रेंड्स कब हुआ था? नवंबर उन्नीस सौ तिरपन में। पिछला सम्मेलन 2016 में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का उद्देश्य न्यायपालिका से संबंधित मुद्दों को संबोधित करना और न्याय वितरण प्रणाली में सुधार के लिए उठाए जाने वाले कदमों पर चर्चा करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। बिटकॉइन को कानूनी दर्जा देने वाला पहला अफ्रीकी देश कौन सा बन गया है? मध्य अफ्रीकी गणराज्य, यानी कि राइट आंसर होगा option B. Next question revision करेंगे। चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक्स का आयोजन कहाँ किया जा रहा है? ब्राजील में, यानी कि राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। चौबीसवें ग्रीष्मकालीन बधिर ओलंपिक्स 1 से 15 मई तक ब्राजील के कैक्सियस डू सुल में आयोजित किए जाएंगे। वर्तमान में भारत के खेल मंत्री कौन है? अनुराग ठाकुर। भारतीय पैरा ओलंपिक कमेटी की अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? Deepa Malik. Next question revision करेंगे। राजस्थान में मियां का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर निम्नलिखित में से क्या रखा गया है? तो रेलवे स्टेशन का नाम कर दिया गया है महेश नगर रेलवे स्टेशन, जो कि फ्रेंड्स कहाँ पर है? भारत पाकिस्तान की सीमा पर, यानी कि राजस्थान राज्य में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
विटली गोल्ड अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो विटली गोल्ड अवार्ड से सम्मानित किया गया है चारुदत्त मिश्रा को, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन बी। प्रसिद्ध हिम तेंदुआ विशेषज्ञ और वन्यजीव संरक्षणवादी चारुदत्त मिश्रा ने प्रतिष्ठित विटली गोल्ड अवार्ड जीता है। यह अवार्ड उन्हें एशिया के उच्च पर्वतीय पारिस्थितिकी तंत्र में बड़ी बिल्ली प्रजातियों के संरक्षण और पुनर्प्राप्ति में स्वदेशी समुदाय को शामिल करने में उनके योगदान के लिए दिया गया है। प्रिंसेस एनी ने मिश्रा को लंदन की रॉयल जियोग्राफिक सोसाइटी में इस पुरस्कार से सम्मानित किया है। यह उनका दूसरा Whitley fund for nature award है। फ्रेंड्स, इससे पहले इन्हें दिया गया था 2005 में। अब डिस्कस कर लेते हैं आगामी परीक्षा के लिए कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट। क्विक रिवीजन करेंगे। विटली अवार्ड 2021 किसे मिला है? नागालैंड के पर्यावरणविद नुकलू फॉर्म को। विटली अवार्ड को अन्य किस नाम से जानते हैं? ग्रीन ऑस्कर के नाम से इसे जाना जाता है। ब्रिटिश संस्था विटली फंड फॉर नेचर द्वारा प्रतिवर्ष विटली पुरस्कार प्रदान किया जाता है। इसे जमीनी स्तर के संरक्षण नेताओं को सम्मानित करने के लिए प्रस्तुत किया जाता है। विटली पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में एडवर्ड विटली द्वारा की गई थी। उन्नीस सौ चौरानवे में पहली बार यह पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एशिया बैडमिंटन चैंपियनशिप में पीवी सिंधु ने कौन सा पदक जीत लिया है? तो पीवी सिंधु ने जीत लिया है कांस्य पदक, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन सी। पीवी सिंधु को आप सभी पिक में देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। हाल ही में भारतीय नौसेना एवं अंडमान और निकोबार कमान द्वारा संयुक्त रूप से किस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल के पोत रोधी संस्करण का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है? ब्रह्मोस का, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन सी। ब्रह्मोस को आप सभी पिक में देख सकते हैं, यह है ब्रह्मोस। अंडमान और निकोबार कमान भारतीय सशस्त्र बलों की एकमात्र तीर सेवा कमान है। इस मिसाइल का नाम भारत की ब्रह्मपुत्र नदी और रूस की मोस्कोवा नदी के नाम पर रखा गया है। यह एक मल्टी प्लेटफॉर्म मिसाइल है जिसे जमीन, हवा और समुद्र में बहुक्षमता वाली मिसाइल से सटीकता के साथ लॉन्च किया जा सकता है, जो खराब मौसम के बावजूद भी दिन और रात दोनों में काम कर सकती है। यह दागो और भूल जाओ के सिद्धांत पर काम करती है। कौन सी? ब्रह्मोस मिसाइल, यानी लॉन्च के बाद इसे मार्गदर्शन की आवश्यकता नहीं रहती है। इससे पहले भारतीय वायुसेना ने सुखोई फाइटर जेट से ब्रह्मोस मिसाइल का सफल परीक्षण किया था।
ब्रह्मोस मिसाइल ध्वनि की गति से लगभग तीन गुना तेज उड़ान भर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। खबरों में रहा मालचा महल किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित है? तो फ्रेंड्स, मालचा महल कहाँ पर है? ये है आपका नई दिल्ली में। महल को आप सभी पिक में देख सकते हैं। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। मालचा महल के बारे में जानेंगे। 1325 ईस्वी में तत्कालीन सुल्तान फिरोज शाह तुगलक द्वारा इसका निर्माण कराया गया तथा लंबे समय तक इसका उपयोग हंटिंग लॉज के रूप में किया गया। बाद में यह अवध के नवाब के वंशजों का निवास स्थान बन गया। जजिया कर लगाने की शुरुआत किसने की थी फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे फिरोज शाह तुगलक ने। तुगलक वंश का संस्थापक कौन था? गयासुद्दीन तुगलक। तुगलक वंश में तीन अन्य महत्वपूर्ण शासक कौन-कौन से थे? गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक और Firoz Shah Tughlaq. Next question revision करेंगे। खबरों में रहा हट्टी समुदाय किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है? तो हट्टी समुदाय चर्चा में बना है, ये है हिमाचल प्रदेश से संबंधित। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में। केंद्र हिमाचल प्रदेश सरकार के अनुरोध पर राज्य में अनुसूचित जनजातियों की सूची में हट्टी समुदाय को शामिल करने पर विचार कर रही है, इसलिए खबरों में बनी हुई है। यह समुदाय उन्नीस सौ सड़सठ से इस अधिकार की मांग कर रहा है, जब उत्तराखंड के जौनसार बाबर इलाके में रहने वाले लोगों को आदिवासी का दर्जा प्रदान किया गया था। अब जानेंगे हट्टी समुदाय के बारे में। हट्टी एक घनिष्ठ समुदाय है जिसे कस्बों में हाट नामक छोटे बाजारों में घरेलू सब्जियां, फसल, मांस और ऊन आदि बेचने की परंपरा के नाम यह नाम मिला है। आर्टिकल 342 के अनुसार केवल वे समुदाय जिन्हें राष्ट्रपति द्वारा प्रारंभिक सार्वजनिक अधिसूचना के माध्यम से या संसद के बाद के संशोधन अधिनियम के माध्यम से ऐसा घोषित किया गया हो, उन्हें अनुसूचित जनजाति माना जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। किस देश की खुफिया एजेंसी सीआईए ने पहली बार चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर की नियुक्ति की घोषणा की है? तो फ्रेंड्स, खुफिया एजेंसी सीआईए किस देश की है? ये है अमेरिका की, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन ए। भारतीय मूल के नंद मूलचंदानी को सीआईए के पहले चीफ टेक्नोलॉजी ऑफिसर के रूप में नियुक्त किया गया है। भारत की खुफिया एजेंसी कौन सी है? RAW, research and analysis wing. RAW की स्थापना 1968 में की गई थी, जबकि मुख्यालय कहाँ पर है फ्रेंड्स? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस संस्थान ने राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा के लिए मैंडेट डॉक्यूमेंट लॉन्च किया है? तो ये डॉक्यूमेंट लॉन्च किया गया है केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा। आइए जान लेते हैं इस डॉक्यूमेंट के बारे में।
केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने राष्ट्रीय पाठाचार्य की रूपरेखा के लिए मैंडेट डॉक्यूमेंट जारी किया है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 ने चार क्षेत्रों में एनसीएफ के विकास की सिफारिश की है। स्कूली शिक्षा, बचपन की देखभाल और शिक्षा, शिक्षक शिक्षा और वयस्क शिक्षा। एनसीएफ के विकास को राष्ट्रीय संचालन समिति द्वारा निर्देशित किया जाता है, जिसकी अध्यक्षता कर रहे हैं K Kasturi Rangan. Next question revision करेंगे। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार किसे सौंपा गया है? तो ये सौंपा गया है संगीता सिंह को, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन ए। केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड की स्थापना 1924 में की गई थी, जबकि मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीन बैंक परियोजना स्थापित करने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा है? जीन बैंक परियोजना किसने स्थापित की है? तो ये की गई है महाराष्ट्र सरकार द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस परियोजना के बारे में। महाराष्ट्र ने देसी और लुप्त प्राय जानवरों, फसलों, समुद्री और जैविक प्रजातियों के संरक्षण के लिए एक जीन बैंक परियोजना स्थापित करने की घोषणा की है। इसे महाराष्ट्र राज्य जैव विविधता बोर्ड द्वारा लागू किया जाएगा। यह परियोजना जलवायु परिवर्तन के कारण खाद्य श्रृंखला पर प्रभाव को कम करने पर ध्यान केंद्रित करेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने भारत के चौंतीसवें विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण कर लिया है? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए विनय मोहन क्वात्रा ने। साथ ही आपको याद रखना है कि 1 मई 2022 को नीति आयोग के उपाध्यक्ष का पदभार संभाल लिया है सुमन बेरी ने। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। हर्षदा शरद गरुड़ ने आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीत लिया है? तो इन्होंने जीत लिया है स्वर्ण पदक, और ये स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला बन गई हैं। जूनियर विश्व चैंपियनशिप में इससे पहले 2013 में मीराबाई चानू ने कांस्य पदक, जबकि पिछले साल अंचिता सौली ने रजत पदक जीता था, लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि इन्होंने स्वर्ण पदक इस खेल में जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बाओ सॉरी बोआओ फोरम फॉर एशिया वार्षिक सम्मेलन 2022 कहाँ आयोजित किया गया है? तो इसका आयोजन किया गया है चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, सबसे लंबी दूरी तक मार करने में सक्षम स्वदेशी तोप यानी advance towed artillery gun system का परीक्षण कहाँ से किया गया है? तो इसका परीक्षण हुआ है राजस्थान के जैसलमेर की पोखरण फायरिंग रेंज से, जैसा कि आप सभी पिक में देख सकते हैं।
उन्नत आर्टिलरी गन सिस्टम परियोजना डीआरडीओ द्वारा विकसित की गई एक अत्याधुनिक 155 मिलीमीटर तोप है। इसे पुरानी आर्टिलरी गन की जगह के लिए बनाया जा रहा है। इस तोप को भारत फोर्ज और टाटा एडवांस सिस्टम लिमिटेड द्वारा निर्मित किया गया है। इसका वजन है 18 टन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के सलाहकार बन गए हैं तरुण कपूर। तरुण कपूर को आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला देश का पहला शहर कौन सा बना है? आगरा, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन बी। ताजमहल के नज़दीक ताजगंज के करीब 240 उन घरों को वैक्यूम सीवर लाइन से अटैच किया गया है जहां परंपरागत सीवर सिस्टम का इस्तेमाल नहीं हो सकता था। साथ ही आपको बता दें कि स्मार्ट सिटी कंपनी ने नीदरलैंड की क्वाबेक कंपनी से वैक्यूम सीवर लाइन और नेटवर्क तैयार कराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार द्वारा मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की गई है? तो मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की गई है छत्तीसगढ़ सरकार द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस योजना के बारे में। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने मुख्यमंत्री मितान योजना शुरू की है, जिसे छत्तीसगढ़ के रायपुर, दुर्ग, बिलासपुर और राजनांदगांव जैसे शहरों सहित चौदह नगर निगमों में पायलट आधार पर लागू किया जाएगा। फ्रेंड्स, मितान का अर्थ क्या होता है? मित्र या दोस्त होता है। इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ के निवासी अपने घर पर लगभग सौ सार्वजनिक सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। इस योजना के माध्यम से प्रदेश के नागरिकों को घर बैठे सरकारी सेवा मुहैया कराई जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खबरों में रही अनंगताल झील किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में है? तो फ्रेंड्स, ये झील कहाँ पर है? नई दिल्ली में, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन डी। आपको बता दें कि अनंगताल को एक हज़ार बावन ईस्वी में दिल्ली के संस्थापक महाराजा अनंगपाल तोमर ने बनवाया था। अगला क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, किस देश में दुनिया की सबसे बड़ी क्राइस्ट की प्रतिमा बनकर तैयार हुई है? तो ये बनकर तैयार हो गई है ब्राजील में, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन बी। इस प्रतिमा को अन्य किस नाम से जाना जाता है? क्राइस्ट द प्रोटेक्टर के नाम से इसे जाना जाता है। इस मूर्ति की लंबाई कितनी है? 43 मीटर यानी कि 141 फीट है। अगला क्वेश्चन है, किसने पिचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी राष्ट्रीय फुटबॉल प्रतियोगिता 2021-22 का खिताब जीत लिया है? केरल ने, यानी कि केरल रहा है इसमें विजेता, जबकि दूसरे नंबर पर उप विजेता रहा है पश्चिम बंगाल।
नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, किस राज्य में पूर्वोत्तर भारत की पहली गाय एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है? तो गाय एम्बुलेंस सेवा शुरू की गई है असम राज्य में, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जियो सावन ने किसे अपना सीईओ नियुक्त किया है? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी सहस मल्होत्रा को, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, इस साल होने वाले कांस फिल्म फेस्टिवल में कौन सा देश पहली बार आधिकारिक कंट्री ऑफ द ऑनर के तौर पर हिस्सा लेगा? तो कंट्री ऑफ द ऑनर के तौर पर पहली बार हिस्सा लेगा इंडिया, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन ए। साथ ही आपको बता दें, इसी साल अभिनेत्री पा-, दीपिका पादुकोण मुख्य फीचर फिल्म प्रतियोगिता में बतौर जूरी नजर आने वाली हैं। अगला क्वेश्चन है, किस देश की बैडमिंटन टीम ने अपने कई खिलाड़ियों के कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव पाए जाने के बाद 8 मई से शुरू होने वाले थॉमस कप फाइनल्स के 32वें चरण से हटने का फैसला किया है? न्यूजीलैंड ने, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आरएसएफ 2022 वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में भारत की क्या रैंक रही है? तो भारत रहा है 150 स्थान पर। फ़्रेंड्स, इस रिपोर्ट को जारी कौन करता है? रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स इसे जारी करता है और ये 20वां संस्करण था इस रिपोर्ट का। पिछले साल भारत की रैंकिंग 142 थी और इस साल हो गई है 150। इस साल पहले स्थान पर नॉर्वे है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क है, जबकि तीसरे स्थान पर है स्वीडन। अब डिस्कस कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट। संविधान का कौन सा आर्टिकल भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता की गारंटी देता है? आर्टिकल 19। किस अनुच्छेद के तहत प्रेस की स्वतंत्रता पर कुछ प्रतिबंधों को आरोपित किया गया है? आर्टिकल 19(2 के तहत। प्रेस की स्वतंत्रता सभी लोकतांत्रिक संगठनों की नींव है। यह सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किस केस में कहा गया था? रोमेश थापर बनाम मद्रास राज्य 1905 में सुप्रीम कोर्ट द्वारा यह निर्णय दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ है? तो दूसरा भारत नॉर्डिक शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया डेनमार्क की कैपिटल कोपेनहेगन में। जबकि फ्रेंड्स पहला सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? स्टॉकहोम में 2018 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा संगठन state of the world forest report जारी करता है? तो state of the world forest report जारी की जाती है खाद्य एवं कृषि संगठन द्वारा।
खाद्य एवं कृषि संगठन की स्थापना 16 अक्टूबर 1945 में की गई थी, जिसका मुख्यालय रोम, इटली में है। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे। भारत के पहले ग्रीन फील्ड अनाज आधारित इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी, बिहार में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जीवला किस राज्य सरकार द्वारा शुरू की गई एक विशेष ऋण योजना है? तो जीवला योजना शुरू की गई है महाराष्ट्र सरकार द्वारा। फ्रेंड, जीवला योजना का संबंध किससे है? कैदियों से, यानी कि कैदियों के लिए ये महाराष्ट्र सरकार द्वारा इस योजना की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा देश गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर की 161वीं जयंती मनाएगा? बांग्लादेश, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत कौन सा है जिसे भारतीय नौसेना में शामिल किया जाएगा? आईएनएस विक्रांत को। आईएनएस विक्रांत को आप सभी पिक में देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रिवीजन करेंगे, संयुक्त राष्ट्र ने किस वर्ष तक सभी के लिए स्वच्छ ऊर्जा कार्य योजना शुरू की है? इसका सही आंसर है ऑप्शन ए 2030। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब किस शहर में स्थापित किया गया है? तो भारत का पहला फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब स्थापित किया गया है हैदराबाद में, यानी कि सही आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में दुनिया का सबसे लंबा कांच का पुल जिसका नाम है सफ़ेद ड्रैगन खोला गया है? तो सफ़ेद ड्रैगन पुल खोला गया है वियतनाम में, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मध्य प्रदेश राज्य बैडमिंटन अकादमी की किस खिलाड़ी ने डेफ ओलंपिक्स में स्वर्ण पदक जीत लिया है? गौरांशी शर्मा ने, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक यानी आरबीआई ने मौद्रिक नीति रेपो दर को 4.0% से बढ़ाकर कितने परसेंट कर दिया है? 4.40%, यानी कि सही आंसर है ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला की घोषणा किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश द्वारा की गई है? तो ये घोषणा की गई है उड़ीसा सरकार द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में इलेक्ट्रॉनिक एवं सूचना प्रौद्योगिकी विभाग के सचिव का कार्यभार संभाल लिया है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए अलकेश कुमार शर्मा ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किन दो देशों ने तरजीही व्यापार समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो तरजीही व्यापार समझौता हुआ है यूक्रेन और ब्रिटेन के बीच, यानी कि राइट आंसर है ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2021 की पदक तालिका में कौन सा विश्वविद्यालय शीर्ष पर रहा है? जैन यूनिवर्सिटी बेंगलोर, यानी कि सही आंसर होगा ऑप्शन बी। शीर्ष तीन यूनिवर्सिटी कौन कौन सी हैं? फर्स्ट पे है जैन यूनिवर्सिटी, सेकंड नंबर पे है लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी और जबकि थर्ड नंबर पर है पंजाब यूनिवर्सिटी। तो फ्रेंड्स ये था आज का करंट अफेयर और साथ ही वीकली करंट अफेयर भी हम लोगों ने क्विक रिवीजन कर लिया बिल्कुल कम से कम समय में। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी देंगे कमेंट्स बॉक्स में। फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, श्रीरंगपट्टनम में ट्री ऑफ द लिबर्टी का पौधारोपण किसने किया था? नेक्स्ट क्वेश्चन है, लद्दाख में लेह को किस झील से जोड़ने वाली विश्व की सबसे ऊंची मोटर योग्य सड़क का उद्घाटन किया गया है? तो फ्रेंड्स इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। साथ ही क्लास को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो आज की क्लास यहीं समाप्त होती है। Thank you so much.